कैसे हैं दोस्तों, I hope you good and fine आज की वीडियो में बात करेंगे डिवोस के केसीस जो है इतने ज़्यादा बढ़ते क्यूं चले जा रहे हैं आज 2021 हो गया है और जैसे ही साल बीटते चले जा रहे हैं वैसे ही डिवोस के केसीस दिन बर दिन बरते चले जा रहे हैं इसका कारण क्या हो सकता है क्या लोग अपने रिष्टे को continue नहीं करना चाते कारण क्या होगा आज मैं आपको सारे कारण आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो ले करा हूँ आपके पास नोटिकेशन आए उसको देखो आपकी सारी प्रोब्लम्स इसी चैनल पर क्लियर होगी क्यों चाते हैं जो है मैरिश को अलगलग करता है ओके मैरिश को तोड़ देता है डिवोस का डिवोस जो है नेगेटिव रिलीफ है जो कि हम कोट जाकर खुद अपनी मैरिज को तोड़ते हैं डिवोस, नेगटिव रिव है अब डिवोस जो लोग है वो इसी लेते हैं क्यूंकि वो अपने रिष्ते को continue नहीं करना चाते हैं हस्बेंट है, वाइफ है वो अपने रिष्ते को नहीं चलाना चाते हैं आगे इसी लिए वो है डिवोस की तरफ जाते हैं कोट की तरफ जाते हैं अब वो इतना step क्यों लेते हैं वो रिष्टे को अपने तोड़ना क्यों चाते हैं इसको जो है आपको समझाने के लिए इसको मैं तीन theories में बांटने वाला हूँ तीन भागों में बांटने वाला हूँ सबसे पहली theory है guilt theory guilt theory, guilt का मतलब होता है किसी एक का दोश होता है guilt theory में हम बात करेंगे किसी एक का दोश होगा किसी एक की गलती होगी जिस वज़े से जो है दूसरा जो spouse होता है दूसरा व्यक्ती जो होता है वो husband भी हो सकता है wife भी हो सकती है वो कोट की तरफ जाता है डिबोस लेने के लिए अब गलती कैसे हो सकती है सबसे पहला कारण हो सकता है कि चाहे वो husband हो चाहे वो wife हो वो बाहर संबंद बनाने की कोशिश करते हैं वो अपने रिष्टे से बाहर जाकर कहीं और रिष्टा बनाने की कोशिश करें तो दूसरा spouse obvious है वो अपने रिष्टे को continue नहीं करना चाहेगा वो उससे divorce लेना चाहेगा अगर वो वहाँ पर खुश है तो मैं इससे divorce लेना चाहता हूं वो इसलिए कोट जाता है अडल्टरी पहले क्या था इसके लिए punishment दी जाती थी लेकिन सुप्रीम कोट ने ये भी खतम कर दी इसके लिए punishment नहीं होती अब punishment नहीं है डल्टरी के लिए तो इसलिए जो है divorce के cases और ज़दा बढ़ते चले जा रहे हैं कि डल्टरी तो अब रही नहीं punishment तो होगी नहीं नहीं है वो divorce लेना जाता है दूसरा कारण हो सकता है morality मार पीट अगर एक व्यक्ति जो है चाहे वो husband हो चाहे वो wife हो दूसरे के साथ मार पीट करे उसको मारे पती अपनी पतनी को मारता है तो पतनी जो है court जाती है divorce लेने के लिए अपने रिष्टे को खतम करना चाहती है अब पती भी जो है court में जा सकता है divorce लेने के नहीं पतनी से अगर उसको जो है mental morality करी जा रही है उसको mentally torture करा जा सकता है जा रहा है अब mental torture कैसे बात आ जाती है जैसे पतनी है पतनी उसकी मा को बुरावला बोलती है रोज बोलती है अब पतनी जो है पती को धमकिया देती है कि अगर तुने मेरी बात नहीं मानी तो मैं मर जाओंगी ऐसे रोज रोज करती है उसको mental torture करती है जिससे जिसके mind पे stress पड़ता है वो अपना रिष्टा continue नहीं करना चाता इसलिए वो court भी चला जाता है तीसरा कारण हो सकता है Desertion Desertion का means होता है त्याग ना For example कि जो पती है अपनी पतनी को घर से बाहर निकाल देता है या फिर पतनी जो है अपने पती का घर छोड़के चल जाती है की गलती नहीं होती जिसकी गलती नहीं होती वो court चला जाता है divorce लेने के लिए इन कारणों की वज़े से divorce के cases काफी ज़्यादा बढ़ते आ रहे है अब दूसरी बात दूसरी theory की बात करें तो वो है consent theory अब consent theory क्या होती है consent का means होता है इच्छा वो अपनी जो दोनों parties है parties कोन हो सकती है husband हो सकता है wife हो सकता है दोनों parties जो है अपनी मर्जी से divorce लेना चाती है husband भी continue नहीं करना चाता और wife भी continue नहीं करना चाती अगर जैसे कि आप सभी को पता है marriage जो विवा होता है दो लोगों के बीच में तो उनकी consent होनी जरूरी है उनकी मर्जी होनी जरूरी है तो अगर वो जो है इकठे हो सकते हैं अपनी मर्जी से तो वो अलग भी अपनी मर्जी से हो सकते हैं यह हमारा कानून कहता है अब consent theory में क्या है कि वो जो दो husband और wife है अगर वो चाते हैं, दोनों ही चाते हैं कि हम अपना रिष्टा continue नहीं करना चाते तो वो जो है, अलग हो सकते हैं, divorce का case लगा सकते हैं, mutual consent divorce ले सकते हैं अब हमारे जो कानून है, Hindu Mary's Act, Special Mary's Act, Jaffir Muslim Law हो, सब में mutual consent का option जरूर है, कि दोनों आपसी सहमती से जो है, अलग हो सकते हैं हमारा कानून इसको नहीं रोकता, कि अगर दोनों husband and wife अलग होना चाते हैं, divorce लेना चाते हैं, उसको नहीं रोका जा सकता वो अपनी मर्जी से जो है, अलग हो सकते हैं अब तीसरी थियोरी की बात करते हैं, जिसका नाम है Irritable Breakdown of Marriage अब इस थियोरी में क्या होता है, इस थियोरी में होता है, जो couples है, husband and wife है, वो पहले तो शादी कर लेते हैं लेकिन शादी के बाद उनको लगता है, कि वो इकठें नहीं रह सकते काईफी सारी कारण हो सकते हैं इन अकठें नहीं रहने के, कि उनकी दोनों की सोच नहीं मिलती उनके विचार नहीं मिलते, कोई East की तरफ है, कोई West की तरफ जा रहा है कोई कुछ और करना चाता है तो इस कारण में भी जो है वो अपनी marriage को आगे तक नहीं लेका जा सकते marriage को continue करने के लिए क्या होता है? marriage को continue लगाता है चलाई रखने के लिए क्या होता है? दोनों को adjust करना बड़ता है अगर उन में से एक भी व्यक्ति जो है adjust नहीं करता तो दूसरा व्यक्ति कब तक adjust कर लेगा तक जो है उसको आगे खीशता चला जाएगा अपनी marriage को ओके दोनों को parallel चरना पड़ता है marriage के लिए अगर कोई एक east जा रहा है कोई दूसरा west जा रहा है तो इससे काफी सारे लोग स्ट्रेस हो जाते हैं वो चाते हैं कि हम अपनी marriage को continue नहीं खरना चाते हैं ये भी कारण हो सकता है marriage को तोड़ने का मैंने आपको तीन थियोरी स्बताई guilt theory, consent theory, irretable, breakdown of marriage theory guilt theory में एक की गलती होती है दूसरा उससे divorce लेना चाता है इसके कारण भी divorce के cases काफी सारा बढ़ गए है दूसरी थियोरी मैंने आपको बहुत है consent theory कि दोनों लोग अपनी मर्जी से अलग रहना चाते हैं इससे देखते हुए भी काफी सारे divorce के cases बढ़ गए है तीसरी जो बात मैंने करी थी जिस कारण की वज़े से जो है हमारी society में divorce के cases काफी ज़्यादा बढ़ गए है courts में काफी सादा cases जो है बढ़ गए है divorce के तो ये थो main कारण इसके इसके इलावा काफी सारे कारण और भी हो सकते हैं लेकिन जो तीन जेम मैंने आपको main कारण बताए यही ज़दा court में cases देखने को मिलते हैं अगर आपके कोई और भी problem है आपकी कोई problem है आप मुझे comment box से जाकर comment करके बता सकते हो इससर मेरी ये problem है मैं आपके comments का reply करूँगा आपके questions आपके जो भी questions होगे उसको answer करूँगा हो सके तो ज़्यादा लोगों के मुझे questions आए तो मैं उसके उपर अलग से वीडियो भी लेकर आऊंगा तब तक के लिए आपको करना क्या होगा हमारे चैनल के साथ बने रहना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो सब प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ओके बैल आइकन दवाईएगा लाइक करिएगा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि उनको इपर चले बलचल सके हमारी सुसाइटी में इतने ज़्यादा डिवोस के cases क्यों बढ़ गए है